बिहार अपराध का अड्डा बन चुका है और लोग बेखौफ होते जा रहे हैं। बेखौफ होना अच्छी बात है, पर अपराध के मामले में ये सही नहीं। बिहार की ऐसी स्थिति देखकर लग रहा है कि अब बिहार पर भी एक सीरीज बन जाएगी, कोई क्राइम वगैरह को लेकर, और ये सीरीज कभी खत्म नहीं होगी। और खत्म भी कैसे हो सकता है जब दिन प्रतिदिन लोगों में हौसला बढ़ते ही जा रहा है और रुकने का नाम नहीं ले रहे अपराधी। नमस्कार, स्वागत है आपका जनता जंक्शन में और मैं हूं आपके साथ सृष्टि श्रीवास्तव। आज हम आपको दो केस बताएंगे, लेकिन एक बात यहाँ क्लियर कर दे कि सिर्फ यही दो केस नहीं है, रोज बहुत से केस आते हैं अपराध को लेकर। बिहार के मुंगेर में अपराधियों ने दिन दहाड़े एक महिला बैंक कर्मी को गोली मार दी। ये मामला जिले के असरगंज थाना क्षेत्र के पुरानी हॉट रोड जलालाबाद का है। जख्मी महिला का नाम मोनिका कुमारी है, जिसकी उम्र 25 साल की है। वो बंधन बैंक में काम करती है और वो रामपुर कॉलोनी की रहने वाली है। दरअसल मोनिका घर से बाहर दूध लेने को निकली थी। वहां पहले से कुछ मोटरसाइकिल सवार बैठे थे। वो मोनिका को मारने के लिए आए थे पूरी प्लानिंग के साथ, तभी वहां पहले से तैयार थे। जब मोनिका वहां पहुंची तो अपराधियों ने मोनिका को गोली मार दी और फिर वहां से फरार हो गए। गोली मोनिका के दाहिने हाथ में लगी, जिससे वो बुरी तरीके से घायल हो गई, जिसके बाद उसे इलाज के लिए असरगंज प्राथमिकी स्वास्थ्य केंद्र ले जाया गया। लेकिन फिर वहां से उसे बेहतर इलाज के लिए डॉक्टरों ने मेडिकल कॉलेज अस्पताल भागलपुर भेज दिया। डॉक्टरों का कहना है कि मोनिका को गोली दाहिने हाथ के ऊपर लगी है। घटना की सूचना पुलिस को दे दी गई थी, जिसके बाद पुलिस घटनास्थल पर पहुंची और छानबीन में जुट गई। अब आते हैं दूसरी खबर पर। बिहार के Chhapra में एक मैट्रिक की परीक्षा देने आए छात्र को बदमाशों ने चाकू मार दी और फिर फरार हो गए। ये घटना Chhapra मुफस्सिल थाना क्षेत्र के प्रभुनाथ नगर का है। जख्मी युवक का नाम मोहम्मद इरफान है, जिसकी उम्र केवल 16 साल की है। जानकारी के मुताबिक वो मैट्रिक की परीक्षा देने के लिए Chhapra आया था। परीक्षा तक के लिए उसने एक कमरा किराए पर ले रखा था प्रभुनाथ नगर में। वो एग्जाम देकर आया था अपनी मैट्रिक की परीक्षा खत्म होने के बाद अपने किराए के कमरे पर, और फिर वहां से वो बाहर मोहल्ले में घूम रहा था। इसी बीच बाइक सवार बदमाश आए और उन्होंने इरफान को चाकू घोंप दिया और फिर वहां से बदमाश फरार हो गए। घटना के बाद स्थानीय लोग इरफान को सदर अस्पताल ले गए और वहां भर्ती करवाया। वहां प्राथमिकी उपचार के बाद उसे बेहतर इलाज के लिए पटना मेडिकल कॉलेज अस्पताल भेज दिया गया। मुफस्सिल थाना अध्यक्ष दयानंद सिंह ने बताया कि घटना का कारण का अभी तक पता नहीं चल पाया है। जैसा हाल है बिहार का कि कोई भी दिन दहाड़े किसी को भी चाकू मार रहा है और गोली मार रहा है, इससे यही लग रहा है कि बिहार सच में अड्डा बन गया है अपराध का। और अब लोग भी डरेंगे अपने घर से बाहर निकलने में, और तो और किसी को किसी बात के लिए रोकने से भी डरेंगे, क्योंकि अब पुलिस का भी डर नहीं रहा है लोगों में, तो छोटे-छोटे बात पर कोई कुछ भी कर सकता है। फिलहाल आज के इस वीडियो में इतना ही। इसी के साथ देखते रहे Janta Junction. हमें Youtube पे सब्सक्राइब करें, Facebook पे लाइक करें और Twitter पे फॉलो करें। और अगर आप चाहते हैं कि हम इसी तरह बेबाक अंदाज में पत्रकारिता करते रहें तो स्क्रीन पर दिख रही डिटेल्स पर डोनेशन दें। धन्यवाद।